दोस्तों सब्सक्राइब करें टॉप वर्ड वाइड क्रिकेट यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन दबाएं क्रिकेट की खबरे सबसे पहले पाने के लिए मैदान पर भीड़े यूशूब पठान अजिंकी रहाने खिलाडियों को करना पड़े बीच बचाओ क्या है पूरी खबर जानेने के लिए इस वीडियो को लाश तक देखें नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल में दोस्तों मॉंबाई की टीम ने बड़ोद्रा को 309 रोनों से हरा कर रंजी में अपना अभिने का जीत के साथ आगाश किया बड़ोद्रा के रिलाइंस स्टेडियम पर खेले जा रहा है इस मैच के आखरी दिन गुरुवार को मैदान पर उस वक्त हरकम मच गया जब दो भारतिये क्रिकेटर आपस में बहस करते देखे गए घटना बड़ोद्रा की पारी के 48 में ओवर की है जब अमपायर ने यूसूप पठान को कैच आउट दे दिया आकास पबार की गेंद यूसूप पठान के पैड़ पर लगी थी लेकिन अमपायर ने उन्हें कैच आउट करार दिया अमपायर के इस फैसले से नाराज यूसूप क्रिच छोड़ने के लिए तयार नहीं थे पठान के क्रिच पर खड़े रहने के बाद रहाने उनके पास आये और दोनों को बीच कुछ बास्चीत होने लगी ये बास्चीत काफी देर तक चलती रही तब ही मुंबई के खिलाडी रहाने को यूसूप पठान से दूर ले गए इसके बास 37 वर्थिये बल्ले बाज को पावेरियन लोटना पड़ा हाला कि लोटते वक्त भी यूसूप पठान फैसले के खिलाप ही इरहलाकर आसाहमती जताते हुए न जा रहा है बढ़ोद्रा के खिलाप इस जीत के फाल्स रोप मॉंबई ने च्छा अंक हासिल किये जबकि बढ़ोद्रा को कोई अंक है दोस्तों फिलाल के लिए इस वीडियो में बस इतना ही आपके क्या रहा है आप अपनी रहा है में नीचे कमेंट सिक्षन में देना मत भूलेगा जाता जानकारी और क्रिकेट की अन्य तमाम खबरों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही वीडियो को लाइक और सेर करना बिलकुल न भूलें धन्यवाद